Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर चार बहुत ही सुंदर सी कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन अस्तर की पट्टी ली है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए इसकी लंबाई दस इंच है और चौड़ाई हमारी पाँच इंच है। तो अब हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और एक बार और फोल्ड करेंगे इस तरह से, बिल्कुल एक बराबर। फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे और उसके बाद में हमें बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा देनी है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो एक पट्टी को मैंने सिल लिया है और यहाँ पर किनारे पर भी फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। तो सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर इस वाली पट्टी को भी फोल्ड करेंगे इस तरह से, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है। सिलाई हम यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। यहाँ पर साइड में भी इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों पट्टी को बिल्कुल एक बराबर रखेंगे इस तरह से और उसके बाद में हमें सिलाई लगा देनी है। तो दोनों पट्टी को मैंने कुछ इस तरह से ज्वाइंट भी कर लिया है। नीचे की तरफ हम यहाँ पर कुछ इस तरह से फोल्ड करेंगे, इस तरह से हमें कॉर्नर बना देना है। और सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी इसको फोल्ड करेंगे और इस तरह से कॉर्नर बना देना है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर तीसरी पट्टी को भी इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसमें हमें दो पट्टी कटिंग कर लेनी है। तो हमने पट्टी कटिंग करी है। अब हम यहाँ पर इसको दोनों साइड से फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके किनारे पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है और सेम इसी तरीके से मैंने दूसरी पट्टी को भी सिला है। अब हम यहाँ पर ड्रेस को लेंगे और इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है और इसके ऊपर हम यहाँ पर इस वाली पट्टी को रखेंगे बिल्कुल बीच सेंटर पर। और रखने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरह से सुई की मदद से हमें बटन टाँक देना है, ठीक है। अच्छे से मजबूती के साथ हम यहाँ पर बटन को टाँकेंगे।
तो एक बटन को मैंने यहाँ पर टाँक लिया है, पीछे की तरफ हमें नॉट लगा देनी है। और सेम इसी तरीके से मैंने दूसरे बटन को भी टाँक लिया है। तो हमारी ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर पगड़ी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो अस्तर की पट्टी ली है। इसकी लंबाई सात इंच है और चौड़ाई हमारी चार इंच है। तो इसको हमें कुछ इस तरह से फोल्ड करना है और एक बार और फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। तो एक पट्टी को मैंने सिल लिया है। तो सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरी पट्टी को भी इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिर यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने दूसरी पट्टी को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर दोनों पट्टी को बराबर रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कान्हा जी लेंगे और इनको हमें इस तरह से नाप लेना है कि कहाँ पर हमारी कान्हा जी की फिटिंग आ रही है। और उसके बाद में हम यहाँ पर बीच में सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर कान्हा जी को इस तरह से पहनाएंगे और जो हमारी पट्टी बची है इसको पीछे की तरफ ले जाकर सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस तरह से हम इस ड्रेस को पहनाएंगे। पट्टी में जो मैंने सिलाई लगाई है इसको बीच सेंटर पर रखेंगे और इसको कुछ इस तरह से घुमाकर शोल्डर के ऊपर रखेंगे और इस पट्टी को भी हम यहाँ पर घुमाकर दूसरे शोल्डर पर रखेंगे। जो हमारी पट्टी है इसको हम यहाँ पर पीछे की तरफ ले जाकर आगे की तरफ अच्छे से बांध देंगे और इस तरह से हमें इसको सेट कर देना है। तो देखा हमने कितने आसानी से सीधी पट्टी से कान्हा जी की ड्रेस बनाई है। हमने पगड़ी बनाई है तो इसको भी पहना लेते हैं। तो देखिए हमारी जो कान्हा जी की ड्रेस है वो कितनी सुंदर लग रही है। तो इसी तरीके से आप भी अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना सकती हैं। और ये ड्रेस हमने आठ से नौ साल के कान्हा जी के लिए बनाई है।
तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरी कान्हा जी की ड्रेस बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई है सोलह इंच और यहाँ पर हमने लंबाई रखी है पाँच इंच, पाँच इंच से थोड़ी सी ज़्यादा है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं निशान लगा हुआ है, तो इससे कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये धुलने के बाद आसानी से निकल जाएगा। तो चलिए इसको सिलते हैं। तो नीचे से हम यहाँ पर कुछ इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने सिलाई को लगा दिया है। और यहाँ पर मैंने पतली वाली इलास्टिक ली है, इसको यहाँ पर रखेंगे और कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो इसको इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इलास्टिक को इस तरह से खींचेंगे और यहाँ पर भी हमें सिलाई लगा देनी है। आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाई है। बची हुई इलास्टिक की कटिंग करेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और यहाँ पर साइड में सिलाई लगा देंगे। तो आधा या एक इंच का मार्जिन छोड़ के हमें सिलाई लगानी है। यहाँ पर डबल सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और एक कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिलाई और कट दोनों को मिलाएंगे और नीचे की तरफ भी सिलाई लगा लेते हैं। तो एक पौंचे से दूसरे पौंचे तक हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। यहाँ पर बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे और इसमें डबल सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको सीधा करेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से कान्हा जी का नेकर बना लिया है। अब हम यहाँ पर ऊपर की चोली बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने अस्तर की एक पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई तीन इंच है और लंबाई साढ़े नौ इंच है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको साइड से फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। इसी तरीके से हमें दूसरी तरफ भी इसको फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो हमने दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर नीचे की तरफ भी कुछ तरह से फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई लगा दी है, इसको बराबर करके यहाँ पर कटिंग करेंगे। फिर हम यहाँ पर इसमें कुछ तरह से पलेटें डाल लेते हैं। छोटी छोटी हमें पलेटें डाल लेनी है पूरी पट्टी में। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से ऊपर की तरफ भी सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर नीचे की तरफ भी सिलाई लगाएंगे। तो नीचे की तरफ हमें दूर दूर पर इस तरह से सिलाई लगानी है। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और कट लगा देंगे। और यहाँ पर मैंने एक पट्टी ली है, जिस कलर का हमने नेकर बनाया है उसी कलर की मैंने पट्टी ली है। तो इसको उल्टी तरफ से रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगा देंगे।
फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को सीधी तरफ से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से हमें फोल्ड करना है और उसके बाद में बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा लेते हैं। तो इसी तरीके से पूरे में सिलाई लगा देना है, ठीक है। फिर हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और कटिंग करेंगे। तो हमारी ड्रेस बनकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर कान्हा जी लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कान्हा जी के लिए चोली पहनाएंगे। तो जो हमने डोरी बनाई है इसको हमें पीछे की तरफ इस तरह से बांध देना है और यहाँ पर चोली को इस तरह से सेट कर देंगे। और उसके बाद में हम यहाँ पर कान्हा जी को नेकर भी पहना लेते हैं, ठीक है, अच्छे से। जो हमने चोली बनाई है इसको हमें नेकर में इस तरह से दाब देना है। तो देखा हमने कितने आसानी से कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाई है। देखिए बिल्कुल फिट हुई है। तो इसी तरीके से आप भी अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना सकती हैं।
अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, तीसरी कान्हा जी की ड्रेस बनाएंगे।
तो यहाँ पर मैंने एक सीधी पट्टी ली है। इस पट्टी की चौड़ाई हमारी सोलह इंच है और लंबाई हमने छः इंच रखी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे से फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगा देंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, सीधी तरफ से लेस को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने पतली वाली लेस को लिया है, इसको यहाँ पर रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने लेस को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इलास्टिक सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने पतली वाली इलास्टिक को लिया है, इसको यहाँ पर रखेंगे और कपड़े को हमें इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इसको घुमाएंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगाएंगे। तो अंदर की तरफ हमें इलास्टिक को रखना है और उसके बाद में कपड़े को फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो इसी तरीके से हमें पूरी इलास्टिक को सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने इलास्टिक को सिल लिया है, इसको यहाँ से खींचेंगे और इस साइड में भी हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। बची हुई इलास्टिक की कटिंग करेंगे। और देखिए इसकी चौड़ाई हमने साढ़े छः इंच रखी है। इसको यहाँ से बराबर करेंगे और एक सिलाई और लगा लेते हैं ऊपर की तरफ। तो सिलाई हमें खींच के ही लगानी है इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इस तरह से बराबर रखेंगे और एक इंच का मार्जिन छोड़ के हमें सिलाई लगा देनी है।
फिर हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और एक कट लगा देंगे और उसके बाद में हम यहाँ पर कट और जो हमारी सिलाई है इसको मिलाकर रखेंगे इस तरह से और एक पौंचे से हमें दूसरे पौंचे तक सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ के कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने कटिंग भी कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसको सीधा करेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी जो कान्हा जी की पैंट है वो बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी सुंदर सी हमारी छोटी मोटी पैंट बनी है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर की चोली बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने एक पट्टी ली है। इस पट्टी की चौड़ाई हमारी ग्यारह इंच है और लंबाई चार इंच है। अब हम यहाँ पर इसको साइड से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है। इस तरह से इसमें दाब सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई लगा दी है। यहाँ पर भी इसको फोल्ड करेंगे और उसके बाद में सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। इस साइड से भी हमें फोल्ड करके दोनों तरफ से सिलाई लगानी है। तो साइड से भी मैंने फोल्ड करके सिलाई को लगा दिया है। इसको यहाँ पर फोल्ड करेंगे, दोनों को हमें बिल्कुल एक बराबर रखना है। तो पहले हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और एक बी सेंटर पर निशान लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर उसी निशान पर इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसको भी हमें फोल्ड कर देना है और यहाँ पर भी हमें निशान लगा देना है इस तरह से और नीचे की तरफ भी हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर एक मैंने पट्टी ली है। पट्टी की चौड़ाई हमारी तेरह इंच है और, और लंबाई दो इंच है। अब हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें एक दाब सिलाई लगा देनी है। एक सिलाई और लगा लेते हैं दूसरी साइड से भी। तो हमारी पट्टी सिलकर तैयार हो गई है। इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ से कटिंग कर देंगे। तो हमने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस तरह से पट्टी को रखेंगे। जो हमने निशान लगाया है वहाँ पर पट्टी को रख लेना है और एक निशान मैंने यहाँ पर लगाया है तो यहाँ पर भी पट्टी को रख के सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर भी पट्टी को रख के सिलाई लगा देंगे, ठीक है। तो हमने सिलाई लगा दी है, आप लोग देख सकते हैं। कुछ इस तरह से हमारी चोली आएगी, ठीक है। और यहाँ पर भी हमें लेस को सिल लेना है। तो पहले हम यहाँ पर लेस को फोल्ड करेंगे इस तरह से आधा इंच तक और इसके ऊपर हम यहाँ पर रखेंगे ऊपर की साइड और रखने के बाद हमें सिलाई लगा देनी है।
तो यहाँ पर मैंने ऊपर की तरफ लेस को सिल लिया है, एक लेस यहाँ पर भी सिल लेनी है। और देखिए यहाँ पर मैंने पीछे की साइड से चटकनी भी लगाई है। तो हमारी चोली बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर मैंने पगड़ी भी बनाई है। तो पगड़ी मैंने किस तरह से बनाई है तो मैंने बहुत सारी वीडियो में बता रखा है कि किस तरह से पगड़ी को बनाते हैं। और ये ड्रेस मैंने नौ से दस नंबर कान्हा जी के लिए बनाई है। तो इसी तरीके से आप भी अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना सकती हैं।
अब हम यहाँ पर चौथी कान्हा जी की ड्रेस बनाएंगे। तो इसकी लंबाई हमने पाँच इंच रखी है और चौड़ाई यहाँ पर नाप लेते हैं। तो चौड़ाई हमारी यहाँ पर है बत्तीस इंच। अब हम यहाँ पर साइड से इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से इस तरह से फोल्ड करके सिलाई को लगा दिया है। इसको सीधा रखेंगे और यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह की लेस को लिया है। तो लेस को हमें सीधी तरफ से रख लेना है आधा इंच फोल्ड करके, और उसके बाद में हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। लेस अपने पसंद की भी लगा सकती हैं। इस साइड में भी मैंने फोल्ड करके सिलाई लगाई है। अब हम इसमें डबल सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने डबल सिलाई को भी लगा दिया है। फिर हम यहाँ पर दूसरी लेस को लेंगे तो इसको भी हमें इस तरह से रख लेना है एक इंच का मार्जिन छोड़ के, और रखने के बाद यहाँ पर सीधी सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर कटिंग कर देंगे। और यहाँ पर मैंने तीसरी लेस ली है समोसा वाली, तो इसको भी हमें यहाँ पर सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने तीसरी लेस को भी सिल लिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, पलेटें सिलेंगे। तो कुछ इस तरह से हम यहाँ पर छोटी छोटी पलेटें इसमें सिल लेते हैं, ठीक है। पूरे कपड़े को हमें पलेटें डालकर कवर कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने प्लेट को सिल लिया है, इसकी चौड़ाई नाप लेते हैं। तो हमारी यहाँ पर चौड़ाई आ रही है साढ़े चार इंच और यहाँ पर मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है। तो लहंगे को हम यहाँ पर उल्टा रखेंगे और यहाँ पर हमें पट्टी को रख लेना है उल्टी तरफ से। रखने के बाद हम यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे।
और यहाँ पर मैंने डोरी को लिया है, इसमें हम लटकन लगाएंगे। तो चौकोर कपड़े को हमें इस तरह से कटिंग कर लेना है। फिर हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पर इसको सीधा करेंगे तो एक लटकन हमारा बनकर तैयार हो गया है। सेम इसी तरीके से दूसरे लटकन को भी बना लेना है। तो पट्टी को हम यहाँ पर फोल्ड करेंगे और यहाँ पर डोरी रख के सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरे लटकन को भी बना लिया है, इसको सीधा रखेंगे। अब हम यहाँ पर पट्टी को इस तरह से फोल्ड करेंगे। जो हमने एक इंच का मार्जिन लिया है इसको फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर डोरी को रखेंगे। फिर हम यहाँ पर भी फोल्ड करके देखिए इस तरह से सिलाई लगा देंगे। तो पट्टी को हमें फोल्ड करते जाना है और इसमें सिलाई लगाते जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कमर पट्टी को भी सिल लिया है और यहाँ पर हमारा जो कान्हा जी का लहंगा है वो बनकर तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर चोली बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई साढ़े ग्यारह इंच है और लंबाई हमारी ढाई इंच है। तो इसको हम यहाँ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। इसके ऊपर भी हमें इस तरह से लेस को सिल लेना है। तो इसको हमें यहाँ पर रखेंगे किनारे पर और उसके बाद में सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है, बची हुई लेस की कटिंग करेंगे और यहाँ पर भी हमें कटिंग कर देना है। तो हमने कटिंग कर लिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो बीच में मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। इसकी लंबाई हमने दो इंच रखी है। तो इसको हमें सीधा रखना है और यहाँ पर हम लहंगे को लेंगे और इसको बराबर करके यहाँ पर निशान लगा देंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पर चोली को रखेंगे बिल्कुल बीच सेंटर पर और रखने के बाद हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने लहंगे में चोली को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर पगड़ी बनाएंगे। तो लंबाई हमने यहाँ पर रखी है आठ इंच और चौड़ाई हमारी तीन इंच है। इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे और एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर भी लेस को इस तरह से रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने लेस को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर कान्हा जी लेंगे और इनको हम यहाँ पर इस तरह से रख के नाप लेते हैं कि कहाँ पर हमारी कान्हा जी की जो पगड़ी है उसकी फिटिंग आ रही है। तो इस तरह से रख के देखना है, ठीक है। और यहाँ पर हमारा जो कपड़ा है इसको फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो हमारी पगड़ी भी बनकर तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर कान्हा जी लेंगे और इनको हम यहाँ पर पहना कर भी आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस तरह से हमारी कान्हा जी की ड्रेस बनकर आई है। जो हमारी पट्टी है इसको पीछे की तरफ कुछ इस तरह से रखना है और जो हमने डोरी लगाई है तो इसको भी हमें इस तरह से बांध लेना है अच्छे से।
और जो हमने पगड़ी बनाई है तो इसको भी हम यहाँ पर पहना लेते हैं। तो देखा हमने कितने आसानी से एक सीधी पट्टी से कान्हा जी की ड्रेस बनाई है। तो इसी तरीके से आप भी अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना सकती हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.